19 मई दिन रविवार को बाबा जी ने ब्यास में फरमाया सत्संग। लाखों की संख्या में उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। बाबा जी ने अपने दर्शनों से किया संगत को निहाल। बाबा जी ने आज अपने सत्संग में किस चेतावनी का जिक्र किया, आगे की वीडियो में हम आपको बताएंगे। बने रहें वीडियो के अंत तक। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल आप सभी दर्शकों को राधा स्वामी जी। जी हाँ, आपको बता दें कि बाबा जी ने 19 मई दिन रविवार को ब्यास स्थित राधा स्वामी सत्संग केंद्र पर सत्संग फरमाया। सुबह तकरीबन साढ़े आठ बजे पंडाल में पहुंचकर राधा स्वामी सत्संग ब्यास के संत गुरु बाबा गुरिंदर सिंह ढिल्लों जी ने लाखों की संख्या में दर्शनों की प्यास लिए बैठी संगत को दर्शन देकर निहाल किया। बाबा जी ने आज जिस बाणी की तर्ज पर सत्संग फरमाया वह स्वामी हजूर जी महाराज की बाणी जग में घोर अंधेरा भारी, तन में तम का भंडारा थी। बाबा जी बताते हैं कि यह एक चेतावनी शब्द है जिसमें स्वामी हजूर जी महाराज हमें भटकने से बचने के लिए चेता रहे हैं और हमें असल परमार्थ की राह पर चलने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। बाबा जी फरमाते हैं कि जग में घोर अंधेरा भारी। ये वाणी सुनकर कई लोग सोचते होंगे कि बाहर तो सूरज निकलता है जो कि पूरे जहां को प्रकाशित कर देता है, तो जग का अंधेरा आधा टाइम तो वैसे ही दूर हो जाता है। फिर संत महात्माओं ने अंधेरे वाली बात क्यों कही? इस पर बाबा जी समझाते हैं कि स्वामी हजूर जी महाराज इस बाणी में अपने अंदर भरे हुए अंधकार के बारे में बता रहे हैं। स्वामी हजूर जी महाराज अपनी इस बाणी के जरिए समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि बाहर का प्रकाश तो सबको अच्छा लगता है, लेकिन अगर कोई अपने अंदर जल रही ज्योत के दर्शन कर उसका प्रकाश देख ले तो फिर उसे दुनिया के सभी प्रकाश फीके लगेंगे। अब अंदर की उस ज्योत के दर्शन कैसे करें? उसके लिए हमें नाम की भक्ति करनी होगी। अपने अंदर झांक कर ध्यान लगाकर परमपिता परमात्मा का सुमिरन करना होगा। बाबा जी समझाते हैं कि ऐसा नहीं है कि हम लोग परमार्थ की राह की तरफ चलने के लिए अपने कदम नहीं उठाते। हर कोई अपने अपने मजहब के हिसाब से परमार्थ में लगने का प्रयत्न करता है, लेकिन इंसान की फितरत होती है कि कोई भी काम हो बस आसानी से हो जाए। इसलिए आसान रास्ता पकड़ने के चक्कर में इंसान अपनी अंदरूनी साधना को भूलकर बाहरी साधना में फंस जाता है। लेकिन जब तक हम अपने अंदर नहीं झांकेंगे, अपने असल वजूद को, अपनी असल अवस्था को नहीं पहचानेंगे, तब तक परमात्मा को पाया नहीं जा सकता। अब कई लोग तो यहाँ पर भी घबरा जाते हैं, कहते हैं कि बाबा जी जब हम ध्यान लगाने बैठते हैं तो मन और ज़्यादा भटकता है, मन में तरह तरह के इधर उधर के विचार आने लगते हैं, इसलिए हम ध्यान नहीं लगा पाते।
अब ध्यान लगाने से ही अगर मन घबरा जाए तो इससे बड़ा अंधकार और क्या होगा। आदमी अगर अंधेरे कमरे में अकेला जाएगा तो उसे डर तो लगेगा ही, लेकिन वहीं अगर वो उस कमरे में जाकर वहां बत्ती जलाकर उसकी मदद ले ले तो डर अपने आप खत्म हो जाएगा। आध्यात्मिक शैली में ये अंधेरा कमरा है इंसान का डर। मनुष्य का सबसे बड़ा डर होता है मौत का डर, जबकि मौत तो इस सृष्टि का परम सत्य है। हम सब ईश्वर की माया से बने हैं, ये संसार भी ईश्वर की ही माया से बना है। अब माया क्या होती है, इस पर बाबा जी समझाते हैं कि ऐसा कोई भी तत्व जिसकी एक समय अवधि होती है, जो कभी ना कभी अपना समय आने पर खत्म हो जाता है, वह माया है। माया का अंत होना निश्चित है। जो आया है वो ज़रूर जाएगा, आज नहीं तो कल। तो जो सच है उससे डरना क्यों? डरने के बजाय मृत्यु से पहले परमात्मा के दिए हुए इस अनमोल जीवन का महत्व समझो। इस जीवन का जो एकाएक उद्देश्य है उसे प्राप्त करने के लिए संघर्ष करो, और वो उद्देश्य है नाम की, शब्द की भक्ति में लगकर अपनी रूह का, अपनी आत्मा का उन परमपिता परमात्मा से मिलन करवाना। परमात्मा की प्राप्ति के लिए मनुष्य को मौत का डर भुला के एक जोगी के जैसा जीवन व्यतीत करना चाहिए, जो जीवित तो हो लेकिन जैसे मृत शरीर को संसार की कोई भी क्षण भंगुर लोक लुभावन वस्तु, परिजनों का चीखना चिल्लाना, विलाप करना प्रभावित नहीं करता, वैसे ही जीते जी भी उसे संसार की कोई भी माया लुभा ना सके और वापस से कर्म बंधन में फंसा ना सके। क्योंकि संसार की बड़ी से बड़ी आकर्षक वस्तु, परिजनों का प्रेम, उनका विलाप, सब माया का ही रूप है। कोई भी आकर्षक वस्तु आप प्राप्त करेंगे, उसे हासिल करोगे तो एक ना एक दिन उसका भी अंत हो ही जाना है। आपकी मृत्यु के बाद परिजन कुछ दिन रोएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ महीने रो लेंगे, फिर वो वापस से सब कुछ भूल भुलाकर पहले के जैसे ही अपना जीवन जीना शुरू कर देंगे। ये भी माया का ही एक हिस्सा है। इसलिए इस जीवन में माया से प्रभावित ना होकर, जो कि क्षणभंगुर होती है, एक जोगी के जैसा जीवन जीते हुए खुद को नाम की, शब्द की भक्ति में इतना लीन कर देना चाहिए कि श्वास श्वास के साथ हमारा ये मन परमात्मा के नाम का सुमिरन करता रहे। लेकिन जोगी वो नहीं होता जो कि मालाएं पहने, भगवा वस्त्र पहने।
जोगी तो वो होता है जो कि ऐसे जीवन व्यतीत करे कि वह मर चुका है, उसे दुनिया की परवाह ही ना हो, किसी से किसी भी प्रकार की कोई उम्मीद ना हो कि कल को वह व्यक्ति मेरे काम आएगा, किसी से मोह ना हो कि ये मेरा बच्चा है, ये मेरी माँ है, ये मेरी बीवी है। बस वह सिर्फ अपने अंदर बैठे हुए परमपिता परमात्मा में मस्त हो। जैसा कि नानक साहब भी कहते हैं कि नानक जीत्या मर रहिए, ऐसा जोग कमाइए। जैसे अंधेरा कमरा है इंसान का डर, वैसे ही उस बत्ती का काम करते हैं संत। संत आपको जीवन के मकसद से रूबरू करवाते हैं। आप संतों की वाणी को समझकर, उनके दिखाए मार्ग को जानकर अगर परमात्मा का भजन करोगे तो कामयाबी आपको ज़रूर मिलेगी। कई लोगों के मन में अब सवाल आता है कि ये जो इंसानी चोला हमें मिला है, उसका उद्देश्य क्या है, उसका लक्ष्य क्या है, आखिर ये हमें क्यों मिला है। ये इंसानी चोला हमें अपनी आत्मा की पहचान करके, जो कि परमात्मा का ही एक हिस्सा है, उसे वापस उस परमात्मा से जोड़ने के लिए मिला है। हमें ज़रूरत है अपने शरीर से आगे बढ़कर अपनी आत्मा को पहचान परमात्मा की खोज करने की। लेकिन कई लोग इस शरीर को ही, इस बाहरी रूप को ही अपनी आत्मा मानकर दुनियावी देख दिखावे में, मोह माया रूपी अंधकार में फंस कर रह जाते हैं। जबकि इंसान को चाहिए कि वो परमात्मा द्वारा भेंट दिए गए इस मानव चोले का सदुपयोग करे, अपने मन को नाम की, शब्द की भक्ति में लगाकर नाम जाप की ही मदद से इस इंसान के छह दुश्मनों काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद और मत्सर से छुटकारा पाकर अपनी आत्मा को परमात्मा की भक्ति में लीन कर दे। यदि मनुष्य ऐसा करेगा तो उस पर मालिक की मेहर अवश्य होगी और वह उस ज्योत के दर्शन कर पाएगा जो सारे अंधेरों को मिटा देगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सत्संग कार्यक्रम में आसपास व उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा के श्रद्धालु भी बड़ी संख्या में पहुंचे। सत्संग केंद्र में लंगर की भी व्यवस्था की गई, जिसमें सेवादार भाई बहनों ने निस्वार्थ सेवा करते हुए दूर दराज से आए सभी श्रद्धालुओं को बड़े ही प्यार से सेवाओं से लंगर प्रसाद ग्रहण करवाया। वहीं सेवादार भाइयों ने अपनी व्यवस्थाओं को बहुत ही बखूबी निभाया। आज के लिए बस इतना ही। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए बने रहें हमारे YouTube channel city web news पर।